बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। DILICIOUS LAND के नाज़रीन को हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आज काफ़ी दिनों के बाद कैद परिंदे आज़ाद हुए हैं। ये मेरी प्यारी सी बेटी फूलों की रानी फूलों को देख के बहुत इंजॉय करती है। इतना प्यारा मौसम है और इतना प्यारा व्यू है कि बग़ैर इसको वीडियो बनाए हम रह नहीं सके। ये देखिए जी, ये बार्सिलोना है, स्पेन का बहुत बड़ा शहर, कातालूनिया सूबे का कैपिटल है ये। यहाँ एक ऑफिस में हमारा आज अपॉइंटमेंट था, तो उससे फ़ारिग होके अभी हम बाहर निकले हैं। लॉकडाउन के बाद तकरीबन ये पहला ही हमारा विज़िट है। नॉर्मली हम घर से बाहर अक्सर ही वीकेंड तो ज़रूर इंजॉय करने निकलते हैं, किसी लंबे ट्रिप पर, किसी अच्छी जगह पर। बार्सिलोना का शायद ही कोई हिस्सा ऐसा होगा जो हमने ना देखा हो। इसकी हर सैर का, हर इलाका, हर खूबसूरत जगह हम कई कई बार देख चुके हैं। इतना प्यारा और खूबसूरत शहर है कि इसको जब भी देखो हर दफ़ा ऐसे लगता है कि आप फ़र्स्ट टाइम यहाँ आए हैं। ये देखिए जी, ये हमारे घर के पास का व्यू है और ये है पार्क जहाँ रौनकें दोबाला हो गई हैं। काफ़ी दिनों के बाद आज बच्चे घरों से बाहर निकले हैं। काफ़ी ज़्यादा लोगों ने अभी भी मास्क पहने हुए हैं, तकरीबन 80-90% लोगों ने। लेकिन ये है कि घरों में रह रहकर बच्चे बेचारे बहुत ज़्यादा तंग आ चुके थे। ये देखिए जी, बेटी मेरी बोर हो रही है, उसको अपने दोस्त यहाँ नहीं मिली तो वो मुझे हाथ हिला के जा रहे हैं कि हम जा रहे हैं, अगर आपने आना है तो आ जाएं। सारा दिन मौसम ऐसे ही रहा है, कभी धूप तो कभी बादल, आए दिन बारिशें हो रही हैं। ये भी कोई अल्लाह का सिस्टम है। ये फैमिली, ये कपल जो आपको दिख रहा है, ये समंदर से वापस लौटे हैं, उनके आसार बता रहे हैं। और जो देखिए जी, वो कितनी दूर चले गए हैं। सामने लिफ्ट है जहाँ से ऊपर ये चढ़ के तो घर की तरफ जाएंगे। ये देखिए जी, ये समंदर के पास एक बार है जो सुनसान पड़ी हुई है। देखिए बादल। इस जगह, ऐसी जगहों पर अक्सर इतना रश होता है कि रौनक मेले में लोग बहुत इंजॉय कर रहे होते हैं। लेकिन अभी वही बात कि लोग डर रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता घरों से बाहर निकलेंगे, आहिस्ता आहिस्ता से ज्वाइन करेंगे एक दूसरे को। और ये देखिए जी, ये है समंदर के बिल्कुल किनारे पे एक बहुत प्यारा और बड़ा सा पार्क। तो यहाँ पे आज बहुत रौनक थी। हम समंदर की तरफ निकल आए थे, सारा दिन हम इसी तरह घूमते रहे हैं। तो ये देखिए जी, बहुत प्यारी ठंडी हवा भी है, साथ में कभी धूप निकल आती है, कभी बादल आ जाते हैं और इसी तरह के सारा दिन हमारा गुज़रा है। कितनी ग्रीनरी है और बच्चे बहुत इंजॉय कर रहे हैं, फैमिलीज इधर आई हुई हैं। ये समंदर किनारा, यहाँ भी आज काफ़ी रौनक है और अक्सर बंदे जो हैं वो आपको मास्क के बगैर नज़र आएंगे। लोग बेचारे तंग आ गए हैं पिछले तीन चार माह से घरों में कैद रह रह के और मास्क पहन पहन के। वैसे तो नॉर्मली यही कहा जा रहा है कि आप जब आउटसाइड निकलें घरों से बाहर तो अपने आप को ज़रूर प्रोटेक्ट करें, लेकिन कुछ लोग तो रूल्स को फॉलो करते हैं और कुछ फॉलो कर कर के मेरे ख्याल में तंग आ गए हैं। मेरी बेटी भी बहुत इंजॉय कर रही थी और वो तो कह रही थी बस मैंने नहाना है। समंदर देखते ही उसको बस स्विमिंग का जुनून चढ़ गया था, लेकिन मैंने उसको बहुत टाला क्योंकि शाम भी हो रही थी और हवा भी ठंडी चल रही थी और बारिश भी रात को बहुत ज़्यादा हुई थी और सुबह भी उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा खुनकी है। ये लोग तकरीबन सुबह की इधर आए हुए हैं और धूप में काफ़ी इन्होंने इंजॉय किया है। बार्सिलोना के लोग समंदर पे आए बगैर नहीं रह सकते, गर्मियाँ भी हों और ये तो बस सुबह निकलते हैं और रात तक इधर ही पड़े रहते हैं और फिर शाम को रात को ये घर जाते हैं। सबसे ज़्यादा इनकी इंजॉयमेंट यही होती है। ये समुंदर समंदर के पास ही एक माउंटेन है। अब ये हम अपने घर वापस आ गए हैं। शाम का वक्त हो चुका है, आसमान पे बादल हैं गहरे, शायद आज रात फिर बारिश हो जाए। कुछ कुछ धूप भी है, कुछ कुछ बादल भी हैं। ये मेरी खिड़की से बाहर का व्यू है, ये देखिए जी। और इधर से भी आपको समंदर नज़र आएगा, हमारी खिड़की से भी समंदर नज़र आता है। ये देखिए आसमान पे बादल और वो नीचे आपको आसमान से नीचे जो ब्लू चीज़ नज़र आ रही है वो समंदर ही है। क्लोज़ करके आपको दिखाती हूँ, ये देखिए जी। आपको हमारा ये व्लॉग अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।